हेलो स्टूडेंट्स आज हम पोटेटो ड्रो करेंगे पोटेटो को ड्राइंग बहुत इजी है बहुत आसान है मैं इसको ड्राइंग करूँगा इसके बाद आउटलाइन करके हम कलर करेंगे ओके आप सब ध्यान से देखना ठीक है मैंने ड्राइंग कंप्लेट कर दिया पटाटो का शेप डिफरेंट टाइप का होता है मैंने यहां पे अलग है यहां थोड़ा से चेंज हुआ इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है हम ड्राइंग किसी बीप ड्राइंग कर सकते हैं ठीक है मैंने इसका ड्राइंग कंप्लेट कर दिया इसका आउटलाइन करने कबाद हम इसको कलर कंप्लीट करेंगे ओके मैंने इसको स्केज़पेंट से आउटलाइन कर दिया स्केज़पेंट से आउटलाइन करने के बाद मैंने ब्राउन से इसके उपर इसके उपर मैंने हलका हलका ब्राउन कलर से ऐसे दे दिया है यह पुरा हलका हलका मैंने ऐसे ब्राउन कलर दे दिया मैंने प्रॉस अच्छे से fill up कर दिया और इसी brown से यहां पर जो spot है जो dark है उसके अपर ऐसे हलका हलका dark करके मैंने चला दिया है ठीक है यह मैंने brown से fill up कर दिया अब brown से करने के बाद अब मैं इसको yellow के साथ fill up करूँगा यह yellow color ले लिया मैंने अब इसको dark करके हम थोड़ा इसके पर चलाएंगे हैं मैंने पटाटो का कलर कंप्लीट कर दिया पटाटो का कलर प्रप्र डार के लो थोड़ा सा डार के लो होता है इसलिए मैंने हलका सा इसमें brown यूज किया है ओके आप लोग सब drawing और curling अच्छे से समझ गए होंगे इसको घर में draw करके करके दिखाईएगा ओके बाई